नमस्कार दोस्तों मैं रतन मुलेवा आपका इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक प्रॉलम का सोलुशन दिखा रहा हूँ और शाती साथ उस प्रॉलम को भी रिकॉर्डिंग किया हूँ solution करने श्रिप पहले दोस्तों यह बहुत ही कम देखने को मिलता है कि उस problem को हम लोग recording करने जा रहे हैं उसके बाद में solution बहुत सारे वीडियो में आपने देखा होगा कि उसका solution दिखाते हैं लेकिन problem को लोग record नहीं कर पाते हैं तो हमने इस problem को recording किया है कि contact list is being update का रही एरोर आपको देखने को मिल रहा है साख साथ, तो दोस्तों इसी problem को आप देख सकते है, आपने स्क्रीन पर मैं कुछ इसी तरह के सांदर वीडियो आपके लिए लेकर आता रहा हुता हूँ, तो दोस्तों इस problem के solution की तरफ बढ़ते हैं, सबसे पहले आपको setting में जाना है और श्रेटिंग में जब किया आपको है जो application या apps करके लिखा रहेगा वहाँ पे manage apps करके लिखा है दोस्तों दोस्तों यहाँ पर आपको apps में search करना है या फिर आपको show system apps करके है उस three वाले dot पे click करके आप उस option को जो यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ show all apps सारे apps को यहाँ पे show कर दीजिए show करने के बाद मैं आपको यहाँ पे contact करके search करना अगर three starting words भी आप लेकेंगे contact and dial इसको दोस्तों यहाँ पे clear all data कर देना है clear all data clear all data हो जाएगा इसका setting जो है वो clear हो जाएगा दोस्तों आपका जो contact number है वो तो सारा Google फॉन में रहेगा उसको कुछ नहीं होगा तो storage contact and dial कर जर जो setting है उसको हमने clear catch और clear data दोनों भी आप हमने कर दिया है दोस्तों एक बार फिर से मैं आपको दिखा दिया हूँ दोस्तों और फिर आपको यह करने के बाद में एक बार पीछे आ जाना है दोस्तों और यहां पर आपको एप यह और दोस्तों clear contact and dial और contact storage इन दोनों को आप है जो reset कर दिजिए और यहां पर आपको इसको एप जो है performance उसको आप reset कर देंगे तो यहां पर यह जो mobile है वह हैंग हो चुका है क्योंकि इसकी जो memory है वह फुल हो गई है तो यहां पर जो एप का जो performance है वह रिशेट कर दिया हूं दोस्तों लेकिन यह mobile है हैंग हो गया है लेकिन साइथ आपका mobile यहां पर हैंग नहीं होगा अगर storage फुल नहीं है तो यहां पर यह हैंग होने के बाद में जब हम इसको शुरू किया तो यहां पर जो problems है वह solve हो गया है दोस्तों आप देख सकते हो कि सारे contact उपर वो जो option जो आ रहा था है वो चला गया है दोस्तों और हम जो नया contact सेव करने सेव करने पर जो error आ रहा था same to same वो भी अब चला गया है और हम एक बार आपको उस option को भी दिखाने वाले जो contact को add करते हैं तो यहां पर जो है contact यहां ऐसा करने से वह आ रहा था तो वहां पर वह है जो option हट चुका है दोस्तों